Hi guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in my channel. So बच्चों आज हम करने वाले हैं चेंजेस अराउंड अस जो class 6 का चैप्टर था NCERT की किताब से लिया गया है। इसका सेकंड पार्ट, फर्स्ट पार्ट मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आई रिक्वेस्ट एवरीवन पहले आप लोग फर्स्ट पार्ट देखिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं। हम लोगों ने यहाँ क्वेश्चन लिया था बूझो का लास्ट वीडियो में। Boojho has often noticed that the road construction workers heat up black material यानी कि तार फॉर रिपेयरिंग अ रोड। तो बूझो जो था वो काफ़ी नोटिस उसने किया कि रोड का जब कंस्ट्रक्शन किया जाता है, वर्कर्स जब करते हैं तब वो गर्म करते हैं एक मटीरियल जिसे हम तार बोलते हैं। जब वो रिपेयर करते हैं रोड को तो वो उसका यूज़ करते हैं। ही वांट्स टू नो, वो जानना चाहता है whether the change caused in the tar by heating is reversible. जो तार को गर्म करने से जो चेंज हुआ है क्या वो रिवर्सिबल है। Paheli wants to know if you have ever seen a blacksmith making some tools. Paheli जानना चाहती है कि कभी तुम लोगों ने देखा है एक ब्लैकस्मिथ को मेकिंग सम टूल्स, वो टूल्स बनाता है जब। How does a blacksmith change a piece of iron, किस तरह से जो लोहार होता है वो चेंज कर देता है आयरन के एक पीस को इनटू डिफरेंट टूल्स। तो वो लोहे के कितने डिफरेंट डिफरेंट टूल्स बना लेता है, कैसे वो उनकी शेप चेंज करता है। A piece of iron is heated till it becomes red hot. जो लोहे का पीस होता है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म किया जाता है, उसको हीट किया जाता है और फिर क्या होता है बिल्कुल इतना रेड हॉट कर देते हैं उसको, बिल्कुल लाल हो जाता है वो गर्म होके। And it then become soft, और उस समय जाके वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है। And is beaten into a desired shape, और उसको पीटा जाता है तब तक जब तक कि वो अपनी डिज़ायर्ड शेप में नहीं आ जाता, जो शेप आपको चाहिए। What change has taken place in iron, किस तरह का चेंज है जो आयरन में हुआ ऑन बीइंग हीटेड, हीट करने के बाद। अब हम करेंगे activity 7। Take a small candle and measure its length. आपको एक छोटी सी कैंडल लेनी है और उसकी लेंथ को नापना है विद द स्केल। एक स्केल से नापिए। Now fix it at a suitable place. इसको किसी भी सुटेबल, सुटेबल प्लेस पे रखिए एंड लाइट इट, इसको जलाइए। Let it burn for some time, इसको कुछ देर के लिए जले रहने दीजिए। Now blow out the candle, अब आपको कैंडल को बुझा देना है and measure its length again, वापस से इसकी लेंथ को चेक करना है। Can change in the length of the candle be reversed, can the change, जो भी चेंज आया है इसकी लेंथ में वो रिवर्स किया जा सकता है। If we were to take some wax in a pan, अगर हम लेते हैं कुछ वैक्स पैन के अंदर एंड हीट इट, उसको गर्म करते हैं मोम को, can this change be reversed, क्या ये चेंज रिवर्सिबल है। रिपीट करनी है activity 7 with an incense stick. एक जलती हुई सुलगती हुई एक स्टिक लेनी है आपको, जैसे कि अगरबत्ती आप लेते हैं। Wait till it burns away completely, अब आपको तब तक वेट करना है जब तक ये कम्प्लीटली जो है वो बर्न नहीं हो जाती। What are the changes that occur in the incense stick, किस तरह के चेंजेस हैं जो इस सुलगती हुई स्टिक में होंगे। The stick burns to produce some new material, stick जो है वो बर्न होगी और प्रोड्यूस करेगी एक नया मटेरियल।
These are ash और जो नया मटेरियल प्रोड्यूस होगा वो है ऐश यानी कि राख। एंड सम गैसेस उसमें से कुछ गैसेस भी निकलेंगी। We can not see these gases हम ये गैसेस नहीं देख सकते but we can sense them due to the pleasant smell मगर फिर भी हम इनको सेंस कर सकते हैं, ठीक है? क्यों? क्योंकि हमें समझ में आ जाएगा इनकी खुशबू से। Can this change be reversed क्या ये जो चेंज हुआ है, ये रिवर्सिबल है? And what about the change और चेंज के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? Which occurred in the matchstick जो हुआ है मैचस्टिक यानी कि मैचेस की तीली में you used for lighting the candle जो तुमने यूज़ किया था कैंडल को जलाने के लिए और इंसेंस स्टिक यानी कि स्टिक को सुलगाने के लिए, किस प्रकार का चेंज उसमें आया। So far we have discuss जब तक जितना हमने डिस्कस किया है तो changes occurring in a given object जो चेंजेस हैं इन दिए हुए ऑब्जेक्ट्स में और इट्स मटेरियल इनके मटेरियल में। What about the changes that occur when two substances are mix together what about the changes क्या होता है इन चेंजेस में that occur जो होते हैं व्हेन दो सब्सटेंसेस आर मिक्स टुगेदर दो सब्सटेंसेस आपस में मिक्स होते हैं। In chapter four we dissolved salt in water हमने चैप्टर फोर में पानी में क्या किया था? सॉल्ट को घोल लिया था। Do you think क्या तुम सोचते हो a change occurred in salt और इन वाटर जो चेंज हुआ है पानी में और वाटर के इसमें नमक में is it possible to reverse this change क्या ये चेंज जो है हम वापस से रिवर्स कर सकते हैं? यानी कि पानी और नमक को दोनों को हम अलग कर सकते हैं, बिल्कुल इवेपोरेशन के प्रोसेस से हो जाएँगे। Wait in chapter five we will learn how to separate salt from its solution in water अब हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट चैप्टर में कि किस तरह से सेपरेट करना है सॉल्ट को उसके सॉल्यूशन से, ठीक है? सो can we से हम कह सकते हैं that the change due to dissolving salt in water be reversed हम कह सकते हैं कि जो चेंज आया है सॉल्ट को डिजोल्व करने के बाद पानी के अंदर ये रिवर्स किया जा सकता है। पहली आस्क पहली पूछती है if you have ever seen curd being set क्या तुमने कभी देखा है दही को सेट होते हुए? Small quantity of curd is added to warm water warm milk तो थोड़ा सा दही लिया जाता है वार्म मिल्क में उसे डाल दिया जाता है। The milk is stirred थोड़ा उसको घुमाया जाता है and set aside for a few hours at a warm place उसको पास में कहीं भी आप साइड में रख सकते हैं। थोड़ी देर के लिए ऐसा रखना है कुछ आवर्स के लिए और उसको रखना है वार्म प्लेस पे। थोड़ा प्लेस जो है वो गर्म होना चाहिए। इन अ फ्यू आवर्स कुछ ही घंटों में क्या होगा? The milk changes into curd milk जो है वो कर्ड में चेंज हो जाएगा। Can this change be reverse क्या वापस दही से दूध बन सकता है? नहीं बन सकता है, ठीक है? We find this a few ways to bring about a change in a suitable sorry in a substance could be by heating it और by mixing it with some other substances we find हम पाते हैं that a few ways कुछ तरीके to bring about a change change लाने के इन अ सब्सटेंस किसी चीज़ में कुछ भी जो हो सकते थे। बाय हीटिंग हीट के द्वारा और by mixing it with some other substances या तो हम उसे मिक्स कर दें किसी और सब्सटेंस में। We also find हम ये भी पाते हैं that some changes can be reversed कुछ चेंजेस जो होते हैं वो रिवर्स हो सकते हैं while some other changes can not be reversed कुछ जो चेंजेस होते हैं वो रिवर्स नहीं किए जा सकते। There must be many ways हो सकता है इसके बहुत सारे तरीके ऑफ चेंजिंग थिंग्स, चीज़ों को चेंज करने के अराउंड अस, जो हमारे आसपास होती हैं। इट इज़ पॉसिबल, ये पॉसिबल है that some of them could be reverse, कि कुछ चेंजेस जो हैं वो रिवर्स किए जा सकते हैं। Thus changes around us could be grouped as those that can be reverse और के नॉट बी रिवर्स। तो हम इन्हें ग्रुप दे सकते हैं उन चेंजेस का जो रिवर्स किए जा सकते हैं और उन चेंजेस का जो रिवर्स नहीं किए जा सकते हैं। इन हायर क्लासेस, कुछ बड़ी क्लासेस में यू विल लर्न, तुम पढ़ोगे, सीखोगे more about the ways in which changes can be made. काफ़ी सारे तरीके आप पढ़ेंगे उन चेंजेस के जो कि किए जा सकते हैं and the way these changes can be grouped. और वो तरीके सीखेंगे जिससे हम इन चेंजेस को ग्रुप में बांट सकते हैं। तो बच्चों यहाँ तो चैप्टर होता है हमारा ये फिनिश, ठीक है। तो हमने पढ़ा इस चैप्टर में काफ़ी सारे चेंजेस के बारे में, कॉन्ट्रैक्शन यानी सिकुड़ने के बारे में चीज़ों के, इवेपोरेशन भाप बढ़ना, भाप बन के उड़ना, एक्सपेंशन यानी कि फैल जाना, मेल्ट यानी कि पिघलाना। अब ये समरी जो होती है ये आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। चैप्टर देखिएगा, आप पढ़िएगा वापस से, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आती है चीज़ें तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। I will try to resolve your problems as you know as much as possible. मैं कोशिश करूँगी आपके कमेंट्स का भी जवाब देने का। दूसरी बात यह कि अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो I request everyone please to subscribe the channel. And मेरे काफ़ी सारे चैनल चल रहे हैं, एक नहीं चल रहा है। क्लास थ्री के लिए Shiva classes by Nidhi Bhatnagar, four के लिए free education by Nidhi Bhatnagar, five और सिक्स के लिए जिस चैनल पे आप पढ़ रहे हैं online classes by Nidhi Bhatnagar, seven और एट के लिए Saraswati classes by Nidhi Bhatnagar. तो अगर आप लोगों के सिबलिंग्स हैं, फ्रेंड्स हैं और और चैनल्स भी आप लोग देखना चाहते हैं तो आई रिक्वेस्ट एवरीवन प्लीज़ उन चैनल्स को एक बार देखिए, आप लोगों के काम के होंगे, उन्हें सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे, जहाँ मर्ज़ी आप शेयर कर सकते हैं और हम सब मिलकर कर सकते हैं बहुत सारे बच्चों की हेल्प इस बार। तो चलिए करते हैं सबकी हेल्प और मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.